तो लोग सभा चुनाव ऐसे जीतेगी भारती जानदा पार्टी देश ही नहीं, दुनिया की सबसे ताकतवर, सबसे धनी पुलिटिकल पार्टी भाजपा के लिए बस यही एक रास्ता बचा है। आज मैं आपके सामने कुछ तस्वीरे पेश कर रहा हूँ दोस्तों और आपके सामने सवाल रख रहा हूँ कि क्या ये वो टूल किट होने वाला है जिसके जरिये भारती जंदा पार्टी दोहजारचौबीज के लोग सभा चुनाव जीतेगी? कई तस्वीरे होंगी दोस्तों सबसे पहले आपके सामने चंडिगड मेयर चुनावों में जो कथित धांधली हुई है खुले आम क्यामरी के सामने जो अपने आप में लोकतंत्र के लिए शर्मनाक लंभा है दूसरी तस्वीर तेजस्वी यादव को ईडी ने बुलाया पूश्टाच किया एक दिन पहले लालू प्रसाद यादव को बुलाया जाता है हेमंत सोरेन पर दबाव बनाया जाता है यानि कि विपक्ष पर लोक सभाच उनावों से पहले दबाव बनाया जाए कुछ लोगों को जेल में भी डाल दिया जाए और तीसरी बात EVMs को लेकर लगातार सवाल खड़े हो रहे है जो कंपनी भारत Electronics Limited EVM बनाती है उस कंपनी में भाजपा के चार अधिकारी काम कर रहे है यह क्या हो रहा है ना कोई ताकत ना कोई अदावत और चाहे ये पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे तेरे बोल पर अंकुछ नहीं डाल सकते बोल इलाबाज़ाथ है तेरे मगर सबसे पहले दोस्तों मैं आपके सामने चंडिगड मेयर चुनावो को लेकर जो धांदली हुई है वो मैं आपको बताता हूँ आप में से कई लोग जानते हैं इन चुनावो में कॉंग्रिस और आम आदमी पार्टी एक साथ आये थे उनके कुल वोट 20 थे भाज़पा के वोट थे 16 मगर प्रेज़ाइडिंग ऑफिसर जो की भाज़पा का एक अधिकारी है कार करता है उसने आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस के 8 वोट रद कर दिये इन्वैलिड करा दे दिये और ये सब हुआ कैमरे के सामने आपके सामने दोस्तों वो लमा यहां कथित तोर पर अनिल मसी जो हैं आप देख सकते हैं बैलिट पेपर्स पर कुछ लिख रहे हैं और फेक रहे हैं विपक्ष यारोप लगा रहा है कि उन्होंने जो इन्वैलिड या अवैद करार दिये हैं विपक्ष के वोट यहां पर वो काम हो रहा था सबसे बड़ी बात दोस्तों जब आप किसी वोट को अवैद करार देते हैं ना तो आपको दोनों पार्टी के इलेक्शन एजेंट्स को बुलाना पड़ता है और उनसे बात करनी पड़ती है मगर क्या अनिल मसीह ने ये किया और जो अनिल मसीह ने किया क्या बड़े पैमाने पर यही हम लोकसभा चुनावों की दौरान देखींगे क्योंकि पहले तो उन्होंने विपक्ष के यानि की आम आदमी पाटी और कॉंग्रेस के वोट्स को अवैद करार दे दिया और उसके बात क्या किया दोस्तों वो देखिए तुरंत भाजपा का जो नेता है जो विजेता खोशित किया गया है वो तुरंत गद्दी पर आकर बैठ जाता है और अनिल मसी जो हैं बैलिट पेपर्स को जपटने की कोशिश करते है तभी आम आदमी पाटी और कॉंग्रेस का एक कार करता आता है और वो बैलिट पेपर्स छीनके अपने साथ ले जाने की कोशिश करता है तब इस तस्वीर में आप देख सकते हैं भाजपा के जो तमाम कार करता है उस पर जपट पड़ते हैं और उससे दोबारा बैलिट पेपर्स छीनके अनिल मसी को दे दिया जाता है और अनिल मसी उन बैलिट पेपर्स के साथ भाग जाता है मैं आप से फिर सवाल पूछना चाहता हूँ अगर विपक्षियानी आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस के जो बैलिट पेपर्स में या वोट्स में दिक्कत थी तो क्या प्रिजाइडिंग ऑफिसर को दोनों नहीं दिखाना चाहिए था और ये ना भूलें इससे पहले क्या ड्रामा हुआ था इससे पहले अनिल मसी की बीमारी का हवाला देकर चुनावों को 6 फरवरी तक के लिए मुल्तवी कर दिया था पंजाब और हर्याना हाई कोट ने कहा नहीं आप तुरंट चुनाव कराईए और सारी जानकारी हमें दीजे और जब चुनाव कराए गए तो ये नजारा दिखा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये लोगतंत्र के लिए शर्मिंदगी वाला दिन है दोस्तों और मैं आपसे फिर सवाल पूछ रहा हूँ कि क्या यही मनजर हम लोग सभा चुनाव के तोरान भी देखेंगे ये हो रहा है चंडिगर के मेर चुनावों में दोस्तों ये कोई विधान सभा सीट नहीं है ये कोई लोग सभा सीट नहीं है ये सिर्फ मेर के चुनाव है और यहाँ पर दिखिए भाजपा ये करती नजर आई कथित तोर पर राहूल गांधी इस पर क्या कह रहे हैं दोस्तों आपके स्क्रीन्स पर जो भारती जन्ता पार्टी मेर चुनाव में पूरी दुनिया के सामने लोकतंत्र की हत्या कर सकती है वो दिल्ली की सत्ता में बने रहने के लिए क्या करेगी ये कल्पना से परे है वर्षों पहले आज ही की दिन गोडसे ने गांधी जी की हत्या की थी और आज ही गोडसे वादियों ने उनके आदर्शों और सामवेधानिक मूल्यों की बली चढ़ा दी सही तो है दोस्तों आज ही की दिन महात्मा गांधी की हत्या गोडसे ने की थी जिसे देश का पहला आतंकवादी बताया जाता है और उसी तीस जनवरी को चंडिगर के मेर चुनावों में ये नजारा देखा गया मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों मद्प्रदेश के चुनाव हो रहे थे तब एक भाजपा के नेता का पैसा खतम हो गया था आप पैसा तभी बढ़ा सकते हैं जब आप एक सर्व दली बैठक बुलाएं और उसमें वहाँ जो स्थानी डियम हैं वो सभी दलों से बादशीत करके फैसला ले सकता है मगर ये बैठक नहीं बुलाएं गई और उस स्थानी अधिकारी ने मेरे खाल से सतना की घटना थी उस स्थानी अधिकारी ने भाजपा के नेता के पैसे बढ़ा दिये ये नजारा हमने मद्द प्रदेश के चुनावों में कई बार दिखा है किस तरह से स्थानी अधिकारी खुले आम भाजपा के नेताओं की मदद कर रहे थे और फिर एक सो कॉल्ड प्रिजाइडिंग आफिसर अनिल मसी शंडिगर के मेर चुनावों में ये करता हुआ दिखाई देता है विपक्ष कह रहा है कि ये देश के साथ घद्दारी है ये देश दुरो है उसे गिरफतार किया जाना चाहिए मैं फिर आप से सवाल पूछना चाहता हूँ आप किसी भी पुलिटिकल पार्टी के समर्थक हो सकते हैं मगर क्या ये किया जा सकता है और इसी 30 जनवरी को एक और चीज हुई दोस्तों तेजस्वी यादव को ईडी ने बुलाया पूछता चली एक दिन पहले उनके बीमार पिता लालू प्रसाद यादव को भी बुलाया गया था नो घंटे तक पूछता चली थी उनकी बेटियों मीसा और रुहीनी ने कहा था कि लालू जी के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया गया था जारखन के मुक्यमंत्री हेमंत सोरेन पर भी जाँच एजिंसी का दबाव बना हुआ है राहूल गांधी को भी अलग-अलग तरीकों से घेरा जा रहा है यानि कि बातते है कि लोग सभा चुनावों से पहले किसी बड़े राजनेता को गिरफतार भी किया जा सकता है यानि कि पहले अधिकारियों के जरिये जो हमने मद्द प्रदेश की चुनावों में देखा था चंडिगर्ड के मेयर चुनावों में देखा था अधिकारियों के जरिये नतीजों को आप अपने पक्ष में लाएं फिर आप नेताओं पर लगातार निशाना सादे मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ भरष्टाचार की बात भाजपा करती है अजीत पवार अब आपके साथ हैं भाई देवेंद्र फणनवीस उन्हें जेल भेजने की बात करते थे अब उनकी बराबरी पे आज़े डेपिटी चीफ मिनिस्टेर बैठें शगन भुजबल उनके साथ बैठें नाराइन राणे सब पक्ष के किसी भी नेता पर जब भी कोई दबाव हू जाच एजनसी इसका सहरा लिया जाए और उन्हें अपने पाले में ले लिया जाए या फिर अगर जो पाले में ना आये तो उसे लगातार परेशान किया जाए जिस तरह से तेजस्वी और राहूल गान्धी को परेशा मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाता हूँ दोस्तों ऐसे चुनावों में बराबरी कैसे हो सकती है और अब मैं आपको एक और खबर दिखाना चाता हूँ इंतजार कीजेगा आगे जाकर EVM को लेकर भी मैं आपको बताऊंगा मगर एक और खबर और ये इंडियन एक्सप्र करोड रुपए जारी किये गए हैं मगर ये 500 करोड रुपए सिर्फ एकनाच शिंदे और भाजपा के विधायकों के पास जा रहे हैं विकासकारियों के लिए जो विपक्ष है यानि जो अधव ठाकरे और कॉंग्रिस से जुड़े हुए जो विधायक हैं उन्हें कोई पैस आया जा सकता है सरल शब्दों में कहा जाये दोस्तों तो आपके स्क्रीन्स पर मुंबई महानगर पालिका के चुनाव नहीं हो रहे हैं विधायकों को विकासकार के लिए फंड देने की योजना है इंडियन एक्सप्रेस के मताबिक फंड भाजपा और शिंदे सेना के विकास है भाई मैं इसलिए आपसे बार बार कह रहा हूँ दोस्तों ये बराबरी का मुकाबला कैसा है विपक्ष को पैसा नहीं दिया जाता है पूरी की पूरी जाच एजनसी उनके नेताओं के खिलाफ लगी रहती हैं जो अधिकारी हैं नौकर शाह वो भी भाजपा के सा रहा हूँ वो तो मैं आपको लगातार बताते रहता हूँ और सबसे बड़ी बात जब विपक्ष एवियम पर चर्चा करने की बात करता है तो चुनाव आयोग उसे नजरन्दास क्यों कर देता है दो खबरे हैं और दोनो चर्चा लायक हैं पहली बात इलेक्ट्रोनिक एक फॉर्मर सरकारी अधिकारी हैं जिनका नाम है E.A.S. सर्मा उन्होंने चुनाव आयोग को खत लिखा था ये वो खत है दोस्तों और इस खत में E.A.S. सर्मा ने कहा था कि भाय ये जो भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिमिटेड है जो इवियम बनाता है उसमें चार अधिकार का ध्यक्ष है मनसुख भाई खाचरिया क्या ये विरोधा भास नहीं है क्या ये conflict of interest नहीं है और सबसे बड़ी बात क्या आप जानते हैं ये जो इवियम के अंदर source code होता है जिसके जरीए आप नतीजे बदल सकते हैं वो source code किसके पास होता है शुनाव आयोग के पास नहीं होता है पत्रकार मीतू जैन ने पूरी पड़ताल की थिया और उसके मताबिक ये source code होता है B.E.L. भारत Electronics Limited के इंजीमियर्स के पास वो B.E.L. जिसमें भाजपा के जो अधिकारी है भाजपा के नेता वो नौकरी कर रहे हैं अब अगर E.A.S. सर्मा जो कि एक अधिकारी है former government servant है वो अगर ये सवाल उठा रहे हैं तो चुनाव आयोग इसका जवाब क्यों नहीं दे रहा है विपक्ष ने एक और सवाल उठाया था आपको याद है ना विपक्ष की क्या मांगती विपक्ष की बहुत सरल मांगती कि भाई जब आप vote देते हैं जब आप electronic voting machine में बट पैट में है या नहीं और उसके बाद उस वीवी पैट के परचे को एक बकसे में डाल दिया जाए क्यों ताकि कल को अगर चुनावी नतीजों में कोई घरबड हो जाए कोई विवाद हो जाए तो उन वीवी पैट की परचे की गिनती की जा सकती है चुनाव आयोग ये नही कहते हैं कि कम से कम विपक्ष से मिलिये तो सहीं, जी हाँ, जो दो मुद्दे मैंने आपको सामने रखे हैं, भारत Electronics Limited और साथ ही वीवी पैट परचियों वाली बात, इन्हें मानना तो बहुत दूर की बात है, छुनाव आयोग विपक्ष से मिल ही नहीं रहा है, सही सुना इस कारिकर्म का मकसद क्या था दोस्तों, पहले चंडिगर मेर चुनावों के जरी आखों के सामने यह सब हो रहा है, और कोई मीडिया ऐसे खबर नहीं बना रहा है, कोई मीडिया भाच्पा को कड़ घरे में नहीं रख रहा है, मेरे जैसे पत्रकार इस पर चीक रहे हैं, ब बता रहा है, खबर बनानी चाहिए थी ना, मीडिया को ये भी सवाल पूछना चाहिए था कि भई जो भरष्टाचारी भाच्पा के नेता है, उन से सवाल क्यों नहीं किया जाता, उन पर जाच एजिंसी कारवाई क्यों नहीं करती है, वो क्यों जब भाच्पा की गोद में बैड जाते हैं, तो उनके दाग धुल जाते हैं, ये सवाल मीडिया को पूछना चाहिए, मीडिया को ये भी सवाल पूछना चाहिए कि चुनाव आयोग विपक्ष से क्यों नहीं मिल रहा है, एक लोगतंत्र है ना, इसी लिए सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया था कि हो और चीफ जस्स अव इंडिया हो, मगर क्या किया भाजपा ने, संसद में जो उसकी ताकत है, उसके आधार पर उन्होंने सुप्रीम कोट के फैसले को पलड दिया, और अब चुनाव आयोग के चुनाव में रधान मंत्री हैं, नेता विपक्ष हैं, और मोदी सरकार के क्य काबिनिट का एक मंत्री है, ऐसे में आप बताईएं न, चुनाव निश्पक्ष कैसे हो सकता है, ये बहुत चिंता जनक बात है दोस्तों, चंडिगर में जो हुआ, वो एक खत्रे की घंटी है लोग सभा चुनावों के लिए, और दुख की बात ये है, कि इस पर कोई सवाल नहीं कर रहा है, मगर हम इस मंच पर सवाल करते रहेंगे, बोल के लब आजाद हैं तेरे में बस इतना ही अबिसार शर्मा को दीजिए अजासत, नमस्कार